सो हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने इस यूट्यूब चैनल career news पर। तो गाइस, अगर आप हरियाणा से पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं, एक अच्छी जॉब पाना चाहते हैं, कॉलेज से ही प्लेसमेंट लेना चाहते हैं, तो आज की ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इसमें मैं आज आपको हरियाणा के टॉप टेन गवर्नमेंट कॉलेज के नाम बताने वाला हूं, जिसमें प्लेसमेंट जो है वो शानदार होती है। साथ ही अगर आप आफ्टर टेंथ या आफ्टर प्लस टू एडमिशन ले रहे हैं तो आपका ये जानना ज़रूरी है कि किस कॉलेज में आपको एडमिशन लेने पर ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है, कि आपकी जो जॉब है वो आसानी से लग जाए। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन सा कॉलेज कितनी प्लेसमेंट देता है और किस कॉलेज में कितनी कंपनियां आती हैं जिससे आपको आसानी से प्लेसमेंट मिल जाएगी आफ्टर एडमिशन। तो गाइज़, वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहें और इसी तरह की haryana polytechnic से जुड़ी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू गाइस नंबर एक पर है government polytechnic नीलोखेड़ी, जो कि करनाल में स्थित है हरियाणा के।
शुरू करते हैं।
सो गाइज़, अगर आपका एडमिशन इस पॉलिटेक्निक कॉलेज में हो जाता है तो आपकी जो प्लेसमेंट है वो कहीं ना कहीं पक्की हो जाएगी, क्योंकि गाइज़ यहाँ पर इतनी कंपनियाँ आती है कि किसी ना किसी एक कंपनी में तो आपका जो प्लेसमेंट है वो पक्का हो जाएगा। सो गाइज़, अब प्लेसमेंट की ओर ध्यान देते हैं कि यहाँ पर हर साल कितना प्लेसमेंट होता है। तो यहाँ पर हमने प्लेसमेंट का स्टेटस चेक करना है, तो यहाँ पर हम चेक कर सकते हैं placement interaction contact list recruiting companies. ठीक है गाइज़, यहाँ पर कंपनियों की लिस्ट देख सकते हैं कि कौन सी कंपनियाँ जो यहाँ पर है वो रिक्रूटमेंट करती है। तो यहाँ पर गाइज़ देख सकते हो कि सबसे पहला ही नाम आया है मारुति सुजुकी लिमिटेड। तो गाइज़ सभी को पता है कि जो मारुति है वो अपने देश की कितनी बड़ी कंपनी है। तो अगर आपका सिलेक्शन मारुति में होता है तो आप सोच लीजिए कि आपको कितना पैकेज मिलने वाला है। तो बाकी गाइस इसी तरह आप देख सकते हो सैमसंग है गाइस, उसके बाद हिताची है, इज्जक है गाइस, इज्जक भी अच्छा पैकेज देती है, बी सी एच है गाइस, उसके बाद इंटरनेशनल टोबैको है गाइस, जिंदल स्टील है गाइस, हीरो मोटो, बजाज है, महिंद्रा है, डी डेवलपमेंट है, इंडो फार्म है, इन्फोसिस है। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनीज़ की कितनी बड़ी लिस्ट है, कितनी कंपनियाँ जो है यहाँ पर हर साल आती है। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो कि टोटल बासठ कंपनियाँ हैं जो कि यहाँ पर आती है। तो गाइज़ यहाँ पर आपका अगर आप नंबर पड़ जाता है, एडमिशन आप करवा लेते हो, तो आपकी जो प्लेसमेंट है वो आपकी कॉलेज से ही अच्छी। तो गाइज़ दूसरे नंबर पे आता है government polytechnic अंबाला सिटी, जो कि अंबाला में स्थित है।
लग जाएगी।
ठीक है, ये कॉलेज जो है वो दूसरे नंबर पे आता है। पहले पे आता है नीलोखेड़ी, दूसरे पे आता है government polytechnic अंबाला सिटी। तो गाइज़ अगर आपका एडमिशन इस कॉलेज में भी होता है, या कहूँ आप अगर अपना एडमिशन इस कॉलेज में करवाने में सफल हो जाते हो, आपकी जो प्लेसमेंट है, आपकी जो जॉब है वो कॉलेज से ही लगभग लगभग तय है। सो गाइज़ यहाँ पर हम प्लेसमेंट देखते हैं लास्ट ईयर की, कि लास्ट ईयर कितने बच्चों का जो प्लेसमेंट है वो हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि तीन साल का जो प्लेसमेंट रिकॉर्ड है वो मेरे सामने आ गया है। तो यहाँ पर हम लास्ट ईयर की 2019-20 का हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे सामने जो प्लेसमेंट रिकॉर्ड है वो ओपन हो गया है। तो आप देख सकते हो government polytechnic Ambala city placement record of 2019-20, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो कंपनियों के द्वारा प्लेसमेंट की गई है यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर जो कंपनी का नेम दे रखा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितनी कंपनियाँ आई हैं और कितनी प्लेसमेंट हुई है। यहाँ पर बच्चों का सीरियल नंबर है और ये बच्चों का नाम है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। और साथ ही यहाँ पर आप ट्रेड देख सकते हो कि किस ट्रेड के बच्चों को सिलेक्ट किया गया है। तो लास्ट में हम देखते हैं कि कितने बच्चों का टोटल सिलेक्शन हुआ है 2020 में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो लास्ट में कि यहाँ पर, सो गाइज यहाँ पर देख सकते हो कि लास्ट बच्चा 220वां है, यानी कि 220 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है 2020 में। तो गाइज अगर आपका एडमिशन इस कॉलेज में हो जाता है तो आपकी जो प्लेसमेंट है वो कॉलेज से ही लगभग तय। सो गाइज नेक्स्ट कॉलेज है college Seth Jaiprakash polytechnic Damla Yamunanagar. So guys मैंने इसको तीसरे नंबर पे इसलिए रखा है क्योंकि ये जो कॉलेज है हर साल एक अच्छी प्लेसमेंट देता है और बहुत से बच्चों का जो सिलेक्शन है वो इस कॉलेज से हो जाता है। ये कॉलेज जो है गाइज वो गवर्नमेंट एडेड है, ठीक है गाइज, ये आधा गवर्नमेंट है और आधा प्राइवेट है। सो गाइज अगर यहाँ पर आपका गवर्नमेंट सीट के थ्रू एडमिशन होता है तो भी आपकी जो प्लेसमेंट है वो कंफर्म है कि इस कॉलेज से जो है आपकी जो प्लेसमेंट हो जाएगी। तो यहाँ पर जो प्लेसमेंट पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ रिकॉर्ड्स आ जाएंगे लास्ट ईयर्स के, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरे पास इसी साल का जो रिकॉर्ड है वो आ चुका है। तो यहाँ पर सेठ जयप्रकाश पॉलिटेक्निक दामला, ठीक है गाइस, यहाँ पर हरियाणा के यमुनानगर में ये पॉलिटेक्निक कॉलेज आता है जो कि गवर्नमेंट एडेड है, आधा गवर्नमेंट है और आधा प्राइवेट है। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये कंपनी के नाम दिया गया है, ठीक है गाइस, और यहाँ पर टोटल बच्चों को सिलेक्ट किया गया है, ठीक है। यहाँ पर किस कंपनी ने कितने बच्चों को सिलेक्ट किया है यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस टोटल आप चेक कर सकते हो कि कितने बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। लास्ट में हम चेक करते हैं कि कितने टोटल बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। तो गाइज यहाँ पर आप लास्ट में देख सकते हो कि जो टोटल बच्चों का सिलेक्शन हुआ है 2022 में सेठ जयप्रकाश में, वो 388 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। सो गाइज अगर आपका एडमिशन गवर्नमेंट सीट से इस कॉलेज में हो जाता है तो भी आपकी जो प्लेसमेंट है वो पक्की है। लास्ट ईयर का भी अगर आप देखें 2021 का, तो 2021 में भी अच्छी प्लेसमेंट दी गई है। तो 2021 में भी 307 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है गाइज यहाँ पर, ठीक है। 2022 में 388 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, 2021 में 307 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितनी अच्छी स्ट्रेंथ है यहाँ पर प्लेसमेंट की। तो अगर आपका एडमिशन गवर्नमेंट सीट से हो जाता है यहाँ पर तो और आपके लिए।
सो गाइस
चौथे नंबर पे आता है government polytechnic सोनीपत। ठीक है ये चौथे नंबर पे आता है। अगर आपका एडमिशन इस कॉलेज में भी होने में सफल हो जाता है तो भी आपकी जो प्लेसमेंट है, जॉब रिक्वायरमेंट है आपकी, वो पूरी हो जाएगी और कॉलेज से ही अच्छी प्लेसमेंट मिल जाएगी आपको और अच्छा पैकेज आपको यहाँ से भी मिल जाएगा। सो गाइज़ इन्होंने अभी तक अपना जो प्लेसमेंट स्टेटस है वो अपडेट नहीं किया है। कई कॉलेजों ने अपडेट नहीं किया, जिस तरह की अम्बाला सिटी ने अपना प्लेसमेंट स्टेटस जो है 2022 का अपडेट नहीं किया है, तो इनका भी जो प्लेसमेंट स्टेटस है वो अभी तक अपडेट नहीं किया गया। तो गाइज़ लेकिन अभी तक जो भी देखा गया है तो ये चौथे नंबर पे कॉलेज जो है वो आता है और अगर आपका एडमिशन इस कॉलेज में हो जाता है तो आपकी जो प्लेसमेंट है वो कहीं ना कहीं किसी बढ़िया कंपनी में हो जाएगी।
सो गाइस नेक्स्ट
नेक्स्ट कॉलेज आता है आपका government polytechnic education society Manesar.
अगर आपका एडमिशन इस कॉलेज में भी हो जाता है तो आपकी जो प्लेसमेंट है वो लगभग लगभग तय है। तो गाइस अगर आप पॉलिटेक्निक का फॉर्म भर रहे हैं तो आप इस कॉलेज को भी अपने ऑप्शन में डाल सकते हैं, क्योंकि इस कॉलेज में भी अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो आपकी प्लेसमेंट जो है कॉलेज से ही आसानी से हो जाएगी और ये जो कॉलेज है वो पाँचवें नंबर पे आता है।
So guys next polytechnic college आता है government polytechnic for women Faridabad. तो गाइज़ ये फरीदाबाद में स्थित है एंड ये कॉलेज स्पेशली फॉर वुमेंस के लिए है। अगर आप लड़की हैं और पॉलिटेक्निक करना चाहती है और फरीदाबाद से ही हैं तो आप इस कॉलेज की चॉइस जो है वो भर सकती है, क्योंकि इस कॉलेज में भी जो आपकी प्लेसमेंट है वो अच्छी होती है। प्लेसमेंट की बात करें तो इस कॉलेज में भी आपको अच्छी प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। तो गाइज़ आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो प्लेसमेंट है वो दी गई है इन कॉलेज के द्वारा। अगर आप पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं, लड़की हैं, तो आप इस कॉलेज को जो है वो ऑप्शन में भर सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर भी आपको अच्छी प्लेसमेंट देखने को मिल सकती है।
गाइस सातवें नंबर पे आता है government polytechnic मंडी आदमपुर। इस कॉलेज को सातवें नंबर पे रखा गया है। अगर आपका जो एडमिशन है वो इस कॉलेज में होता है तो भी आपके लिए प्लेसमेंट के बहुत ही अवसर मिलेंगे, क्योंकि गाइस ये कॉलेज भी आपको अच्छी प्लेसमेंट देगा और पढ़ाई भी अच्छी होती है। तो अगर आप ऑप्शन में डालना चाहें तो आप government polytechnic आदमपुर को डाल सकते हैं, जो कि पंचकुला में स्थित है एंड इसको सातवें नंबर पर रखा गया है। ये कॉलेज भी अच्छी प्लेसमेंट देता है गाइस, ठीक है।
सो गाइज नेक्स्ट कॉलेज है Kalpana Chawla government polytechnic for women. ये कॉलेज जो है वो सिर्फ लड़कियों के लिए है। सो गाइज अगर आप लड़की हैं या फिर आपकी बहन कोई है और पॉलिटेक्निक करना चाहती है तो ये कॉलेज आपके लिए बहुत बेटर होने वाला है, क्योंकि ये सिर्फ लड़कियों के लिए, साथ ही ये अम्बाला सिटी में है और इस कॉलेज में भी प्लेसमेंट अच्छी होती है, इसलिए इसको नंबर आठ पर रखा गया है। तो अगर आप पॉलिटेक्निक करना चाहती हैं और लड़की हैं तो आप इस कॉलेज की प्रेफरेंस दे सकती हैं और इस कॉलेज में एडमिशन ले सकती हैं।
सो गाइस नेक्स्ट
नेक्स्ट कॉलेज है government polytechnic सिरसा। तो गाइज़ जो ये कॉलेज है ये भी वुमेंस के लिए है। अगर आप लड़की हैं तो इस कॉलेज में भी आप अपनी जो प्रेफरेंस है, अपनी चॉइस है वो फिल कर सकती है और यहाँ से भी आप अपनी जो पॉलिटेक्निक है वो कर सकती हैं। सो, यहाँ पर भी जो प्लेसमेंट होती है वो बहुत अच्छी है। अगर आप पॉलिटेक्निक करने में इंटरेस्टेड हो तो आप government polytechnic Sirsa for womens के लिए भी आप जो है वो प्रेफरेंस डाल सकते हो। ठीक है गाइस, प्लेसमेंट की बात करें तो प्लेसमेंट अपडेट इसमें क्या होने वाला है कि कि कौन कौन सी कंपनियां आती है प्लेसमेंट के लिए, तो आप नेम ऑफ द कंपनी देख सकते हो। ठीक है, यहाँ पर कितनी कंपनियां आ रही हैं, आप यहाँ पर अगर एडमिशन लेते हो तो आपके जो प्लेसमेंट है उसके पूरे चांसेस बनने वाले हैं। सो, अगर आप लड़की हैं, अपनी सेफ्टी को देखना चाहते हैं तो आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। साथ ही कंपनियों के नेम भी है और प्लेसमेंट ही भी आपकी अच्छी प्रकार से हो जाएगी।
सो गाइज नेक्स्ट कॉलेज है जो कि छोटू राम पॉलिटेक्निक कॉलेज है। ये एक गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है। गवर्नमेंट एडेड मतलब कि आधा गवर्नमेंट का है और आधा प्राइवेट है। तो यहाँ पर अगर आप एडमिशन ले सकते हो तो ले लीजिए, क्योंकि अगर आपका नंबर जो है वो गवर्नमेंट सीट से पड़ता है तो आपकी जो प्लेसमेंट है वो भी अच्छी होगी। हालांकि आपका जो प्लेसमेंट है गवर्नमेंट और प्राइवेट सीट्स दोनों का इक्वल होता है, लेकिन अगर आप काउंसलिंग के थ्रू गवर्नमेंट सीट्स के थ्रू लेना चाहते हैं एडमिशन तो आप ले सकते हैं, क्योंकि इसमें भी आपकी जो प्लेसमेंट है वो बहुत अच्छी होने वाली है कॉलेज से ही। सो अगर आपको एडमिशन लेना है तो आप इसकी प्रेफरेंस भी दे सकते हैं काउंसलिंग में। ये भी एक बढ़िया कॉलेज है जो कि रोहतक में है।
सो गाइज़ ये थे आपके हरियाणा के टॉप टेन गवर्नमेंट कॉलेजेस और government aided colleges for womens और बॉयज़ सभी के लिए। तो अगर आप आफ्टर टेंथ या आफ्टर ट्वेल्थ यहाँ पर एडमिशन लेते हो तो आपकी जो प्लेसमेंट है वो कहीं ना कहीं हंड्रेड परसेंट कॉलेज से ही पक्की हो जाती है और साथ ही कंपनियों के द्वारा आपको अच्छा पैकेज भी दिया जाता है। सो गाइज़ अगर आप पॉलिटेक्निक का फॉर्म भर रहे हैं तो आप इनमें से पॉलिटेक्निक कॉलेज का प्रेफरेंस ज़रूर डालें। तो गाइज़ अगर आपको अभी भी कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूज़न है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, मैं आपके जो डाउट है वो क्लियर कर दूंगा। तो गाइज़ haryana polytechnic से जुड़ी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।